तुझे बाप ने पाला अब ससुर पालेगा।
मैं ऐसा होने नहीं दूंगा।
तो hey guys welcome back to another video. तो फाइनली दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते ही हैं कि 28 अप्रैल को रिलीज़ हुई थी बॉलीवुड के सुपरस्टार Mithun के बेटे Namashi की फिल्म bad boy, जिसे आज सिनेमाघरों में नौवां दिन चल रहा है। और दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं इस फिल्म के अपने पहले नौ दिनों के बॉक्स ऑफिस Collection के बारे में और जानेंगे कि फिल्म अपने पहले नौ दिनों में बॉक्स ऑफिस पर कितनी Collection करने में कामयाब रही है और दोस्तों ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट हुई है या फिर हो चुकी है फ्लॉप। तो दोस्तों बस आप लोग इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। लेकिन उससे पहले अगर आप लोग सुपरस्टार Mithun के बेटे को एक बेहतरीन एक्टर मानते हैं तो इस वीडियो को दिल से लाइक कर दें और साथ ही साथ हमारे चैनल को भी लाजमी से सब्सक्राइब कर दें। तो दोस्तों अगर बात करें फिल्म bad boy की, तो आप लोगों को बताते चलें कि ये फिल्म सुपरस्टार Namashi के कैरियर की फर्स्ट डेब्यू फिल्म है। इसमें हमें आमरीन लीड रोल में दिखाई देती है और इन दोनों ही एक्टर्स की परफॉर्मेंस हमें लाजवाब देखने को मिलती है। और दोस्तों इस फिल्म में हमें जॉनी लीवर और राजपाल यादव जैसे बड़े किरदार भी सपोर्टिंग रोल में नजर आते हैं और फिल्म में धमाल मचा देते हैं। और इसी के साथ दोस्तों फिल्म में हमें सुपरस्टार Mithun का कैमियो भी देखने को मिलता है जो कि फिल्म को चार चांद लगा देता है। दोस्तों अगर बात करें फिल्म के बजट की, तो बताते चलें कि फिल्म का बजट लगभग छः करोड़ रुपए का था और फिल्म को डायरेक्ट किया था राजकुमार संतोषी ने, जो कि बॉलीवुड को बहुत सी ज़बरदस्त मूवीज़ पहले भी दे चुके हैं। और दोस्तों ऑडियंस इनकी मूवीज़ को बहुत ही ज़्यादा पसंद करती है। दोस्तों अगर बात करें फिल्म के बॉक्स ऑफिस कलेक्शंस की, तो मैं आप लोगों को बताता चलूँ कि फिल्म अपने पहले दिन लगभग 24 लाख रुपए के अराउंड ही Collection करने में कामयाब रही, क्योंकि फिल्म को बहुत ही कम स्क्रीन देखने को मिली थी। और इसी तरह दोस्तों अगर मैं बात करूं फिल्म के अपने फर्स्ट वीक के बॉक्स ऑफिस Collection की, तो मैं आप लोगों को बताता चलूं कि फिल्म अपने पहले वीक में लगभग 50 लाख रुपए के अराउंड ही Collection करने में कामयाब रही थी। आठवें दिन फिल्म ने कमाए लगभग तीन लाख रुपए। तो वहीं दोस्तों अगर मैं बात करूं फिल्म के नौवें दिन के यानी आज के बॉक्स ऑफिस Collection की, तो मैं आप लोगों को बताता चलूं कि ये फिल्म आज यानी कि अपने नौवें दिन लगभग चार लाख रुपए के अराउंड Collection करते हुए नजर आ सकती है। एंड भाई बहुत से लोग कमेंट करके कहते हैं कि आप गलत इन्फॉर्मेशन देते हैं, तो अगर दोस्तों आप लोगों को ये इन्फॉर्मेशन गलत लगती हो तो आप लोग गूगल कर सकते हैं। और इसी तरह दोस्तों अगर आप लोगों ने ये मूवी देखी है, आप लोगों को ऐसी लगी है, हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और ऐसी ही मज़ीद वीडियोज़ के लिए जुड़े रहें हमारे साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड लक।